ईरान के 1 अक्टूबर के हमले के बाद इजरायल ने बदला ले लिया है। इस बदले के बाद एक बार फिर इन दोनों देशों के बीच तनातनी बढ़ गई है। इजरायल ने 25 अक्टूबर को ईरान के कई सैन्य ठिकानों और मिसाइल निर्माण इकाइयों को निशाना बनाया है। इसमें कई ईरानी सैन्य अधिकारियों की मौत की भी खबरें हैं। अब इस हमले के बाद डर है कि कहीं मिडिल ईस्ट में बड़ा युद्ध न छिड़ जाए। तो आइए जानते हैं इस रिपोर्ट में अमेरिका ने क्या कुछ कहा है और क्या है एक्सपर्ट की राय। हमले के बाद अमेरिका ने ईरान को चेतावनी दी है कि वो इजरायल से बदला लेने की न सोचे, लेकिन ईरान बदला लेने पर अड़ा हुआ है। ईरान ने कहा है कि वो अपनी सुरक्षा के लिए जरूरी कदम उठाता रहेगा। ईरान के बयान के बाद मिडिल ईस्ट में फिर से बड़ा युद्ध छिड़ने के आसार हो गए हैं। इस बीच अमेरिकी रक्षा सचिव लॉयड जे ऑस्टिन ने चेतावनी देते हुए कहा है कि ईरान को इजरायल के हमलों का जवाब देने की गलती नहीं करनी चाहिए। तो वहीं अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडन ने कहा कि उन्हें उम्मीद है कि ईरान पर हमले से महीनों से चल रहे तनाव का अंत हो जाएगा। मुझे उम्मीद है कि यह अंत ही है। ईरान इस हमले को कम महत्व देते हुए कह रहा है कि क्षेत्रीय शांति और सुरक्षा के प्रति उसकी जिम्मेदारियां हैं। इजरायली प्रधानमंत्री बेंजामिन नेतन्याहू ने कहा कि इजरायल ने ईरान में अपने लक्ष्यों को राष्ट्रीय हितों के आधार पर चुना है, न कि अमेरिकी आदेश के आधार पर। उनकी ये टिप्पणियां उन मीडिया रिपोर्ट्स के जवाब में थी जिनमें दावा किया गया था कि इजरायल ने अमेरिकी दबाव के कारण ईरानी गैस और तेल सुविधाओं पर हमला करने से परहेज किया था। हालांकि अब ये हमला शांत होता दिख रहा है। तो वहीं कुछ डिफेंस एक्सपर्ट का मानना है कि यह मामला अभी शांत नहीं हुआ है, ईरान पलटवार कर सकता है। सुनिए एक्सपर्ट का क्या मानना है।
अगर हम इतिहास को देखें तो इसके पहले ये दो देश बहुत अच्छे दोस्त थे एक ज़माने में, लेकिन तब से दुश्मनी शुरू हुई जब से ईरान ने पैलेस्टीनियन को रिकॉग्नाइज किया और पैलेस्टीनियन पैलेस्टीन के जो लोग हैं वो अप्रेस्ड है ऐसा मानने लगे, और तब से ये इनकी दुश्मनी शुरू हुई और ये दुश्मनी आज भी हम पूरी दुनिया देख रही है। इजराइल ईरान का जो ये युद्ध है, ये युद्ध ये चलता रहेगा, एक दूसरे को बम्बार्ड करते रहेंगे, एक दूसरे के ऊपर मिसाइल दागते रहेंगे जब तक के ये दोनों देशों को ये ना लगे कि अब हमने रुक जाना चाहिए। At one point of time इनको ये लगना चाहिए। आशा करते हैं कि ये जल्द खत्म हो, क्योंकि उसकी वजह से महंगाई बढ़ रही है। मिडिल ईस्ट में जो मिडिल ईस्ट का जो ऑयल सप्लाई है आ, उसके ऊपर बहुत बड़ा प्रश्न चिन्ह लगा हुआ है। और आ, ये जो सारे मिडिल ईस्ट के जो देश है, ये सारे देश आपस में लड़ रहे हैं। एक तरफ लेबनान भी है, एक तरफ ईरान भी है, एक तरफ इसराइल भी है। तो हमास भी है। तो इनके बीच में जो लड़ाई है, इस लड़ाई में हमारे ख्याल से कि पूरी पूरी दुनिया को भुगतना पड़े।
तो ये थी इजरायल ईरान से जुड़ी हमारी रिपोर्ट। आपको कैसी लगी ये रिपोर्ट कमेंट बॉक्स में होता है। साथ ही इस पूरे मामले पर आप क्या कहना चाहते हैं कमेंट बॉक्स में लिखें। बाकी देश दुनिया की खबरों के लिए बने रहिए jansatta के साथ। धन्यवाद।